Hashtag, Hashtag हर कोई यूज़ करता है Instagram पर, Facebook पर, Twitter पर But actually ये काम कैसे करता है वो मैं आज आपको बताऊँगा Technical Aspect में आप देख रहे हैं Learn with the Local Guide मैं हूँ नदीम, let's start Hashtag लाया गया था Twitter के द्वारा 2007 में Chris Messina द्वारा और इसका जो main purpose था वो मैं आज आपको layman terms में समझाऊँगा Layman time मतलब बिल्कुल simple terms में ताकि आपको अच्छे से समझना है D-Mart हम सब गए है, right? मैं भी गया हूँ, आप भी ज़रूर गए होंगे, I'm sure तो जब हम D-Mart जाते हैं, तो आपको कैसे पता चलता है कि आपको lice oil कहा मिलेगा या तो मूंग की दाल है वो कहा मिलेगी या biscuit का packet कहा मिलेगा उसका एक section होता है, right? हर एक item का D-Mart में एक section होता है और हम को पता होता है, अगर हम उस जगा पर जाएंगे तो हम उस समान की shopping कर सकते हैं Hashtag works in the same way Hashtag का मतलब क्या होता है कि आप अपने content को एक particular category में categorize कर दे रहे है आप उसको वहाँ पे fit कर देते है अब होगा कैसा कि जिसको भी उस category में interest है वो उस hashtag पर जाकर उसको देख सकता है इसको समझाने के लिए मैं आपको एक simple सा example देता हूँ Suppose आपको एक photographer है और आपने photo कीची चित्रकूट waterfall की जो हमारे बस्तर में है अब आपको उसे Instagram पे upload करना है आपने उसे normally डाल दिया बिना किसी hashtag के अब उसे कितने लोग देखेंगे आप खुद देखेंगे और आपके जो गिने चुने दोस्त हैं वो इंस्टाग्राम में जो पहले से लोग है उनको फोटो मिलेगी ही नहीं कैसे मिलेगी उसके लिए आपको उसमें hashtag डालना होगा hashtag waterfall, hashtag buster, hashtag visit36gaard, hashtag 36gaard इस टाइप के hashtags डालने होंगे जो Instagram पर trending है यानि जिसे लोग use करते हैं, जिसे लोग visit करते हैं और follow करते हैं, अगर आपने उसे वहाँ पर डाल दिया तो अब होगा क्या, suppose जैसे मैं उस topic पर interested हूँ मैं Instagram पर गया और मैंने उस hashtag पर click किया waterfall अब मुझे आपकी photo मिल जाएगी same rule लागू होता है videos पर, same rule लागू होता है Facebook post पर, Twitter पर, Instagram पर, हर एक जगह पर hashtag का concept बिल्कुल same है, हर एक platform पर वैसे ही apply होगा तो अगर next time आप photo खीच रहे हैं और उसे upload कर रहे हैं या किसी video का upload कर रहे हैं, तो make sure you are selecting the right hashtag तो ये था explanation hashtag पर, मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, बबाई